Hello everyone, welcome back to the channel. आज का हमारा टॉपिक है Top 100 Economics Questions। तो हम यहाँ पे Top 100 Economics के MCQs को कवर कराएंगे आपको। हमने यहाँ पे सारे क्वेश्चंस लिए हैं जो आपकी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो ये वीडियो जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट, हर एक क्वेश्चन मिल जाएगा आपको यहाँ पे जो आपको पढ़ना है एग्ज़ाम के लिए। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिए और वीडियो के एंड में हमने आपके लिए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को भी रखे हैं, तो वो देखें तो आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा कि ये वीडियो कितना इंपॉर्टेंट था। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आपका पहला क्वेश्चन है, what is the full form of UPI। तो यूपीआई का फुल फॉर्म क्या है ये आपको बताना है। पहले आप खुद गेस करिए, अगर आप जानते हैं तो ठीक है, अदरवाइज़ हम आपको बताएंगे। तो यूपीआई का फुल फॉर्म है यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस, ठीक है। तो इसकी जो ओनर है वो है national payments corporation of India, जिसे हम एनपीसीआई भी कहते हैं। और इसे इंट्रोड्यूस किया गया था ऑन इलेवेंथ अप्रैल 2016 को इन इंडिया, ठीक है। यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस याद रखिए, एग्जाम में डायरेक्टली पूछता है what is what I I stands in UPI, तो इसका आंसर हो जाएगा इंटरफेस। तो इस तरीके के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो गाइज आप जो भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं ये वीडियो बहुत ही आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, NABARD is associated with development of. तो नाबार्ड जो है ये किससे एसोसिएटेड है, इसका डेवलपमेंट किस में है? देखिए एग्रीकल्चर में है, हैवी में है, इंडस्ट्री में है, बैंकिंग में है या फिर रियल एस्टेट में है। तो आपको पता होगा, I know, because अगर आपने हमारे प्रीवियस वीडियोस को देखे हैं, हमने बहुत बार बात किया है नाबार्ड के बारे में। तो ये जो है डिस्कस करता है एग्रीकल्चर एंड रूरल एरियाज़ को, ठीक है, एग्रीकल्चर सेक्टर को फोकस करता है नाबार्ड। बात करें नाबार्ड की तो इसको जो स्टैब्लिश किया गया था ट्वेल्थ जुलाई 1982 को। डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है कि नाइन ये नाबार्ड को कब स्टैब्लिश किया गया, तो इसका आंसर हो जाएगा 1982। इसके साथ ही आपको पता होना चाहिए कि नाबार्ड के चेयरमैन है यहाँ के के वी शाजी, ठीक है, तो इनको भी याद रखिएगा, एग्जाम में पूछ सकता है ये। तो ये रिसेंटली ही आए हैं तो आपको ये याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। तो गाइज हम थोड़ा स्पीड अप करेंगे क्योंकि 100 क्वेश्चंस है, तो आपको लेंदी वीडियो फिर पसंद नहीं आएगा, हम इसे थोड़ा स्पीड रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following is represented by Lorenz curve. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लॉरेंज कर्व जो होता है ना, ये क्या दिखाता है आपको ये बताना है। तो ये दिखाता है इनकम डिस्ट्रीब्यूशन जो होता है ना वो बताता है। तो देखिए in economics Lorenz curve is a graphical representation of distribution of income और वेल्थ। तो ये इनकम का डिस्ट्रीब्यूशन बताता है। इसको डेवलप किया गया था बाई मैक्स ओ लॉरेंज, इसलिए इसका नाम जो है लॉरेंज कर्व है। इसको 1905 में इसे इन्होंने डेवलप किया। नेक्स्ट देखिए, the term core inflation refers to. तो कोर इन्फ्लेशन क्या होता है? कोर इन्फ्लेशन जब तब होता है जब इन्फ्लेशन जो है किस में होता है, बाकी सब में होता है बट फूड और एनर्जी प्राइजेस में नहीं होता, ठीक है।
तो इन्फ्लेशन का बेसिक मतलब ये है कि सडन सब में प्राइस जो है राइज हो जाता है, बट कोर इन्फ्लेशन जो होता है यहाँ पे फूड और एनर्जी में नहीं होता, बाकी जो भी हैं बाकी सारे फील्ड में इन्फ्लेशन जो होती है, इन मतलब प्राइस जो होती है वो इंक्रीज़ होती है। तो ये होता है मीनिंग ऑफ कोर इन्फ्लेशन। हम इन्फ्लेशन की बात आगे स्लाइड्स में करेंगे। नेक्स्ट देखिए, economic survey is published by whom. तो इकोनॉमिक सर्वे और बजट जो होता है हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। हमने वीडियो अपलोड किया हुआ है, आप यहाँ जाके चेकआउट कर सकते हैं, ऊपर आई बटन में आपको मिल जाएगा लिंक। तो ये जो इकोनॉमिक सर्वे है इसे कौन पब्लिश करते हैं? ये करी जाती है बाई मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस। चलिए नेक्स्ट देखिए, which among the following bodies estimate the national income of India. तो नेशनल इनकम ऑफ इंडिया को कौन यहाँ पे एस्टिमेट करते हैं? तो ये एस्टिमेट की जाती है बाई सेंट्रल स्टैटिस्टिक ऑफिस। तो गाइज ऐसे क्वेश्चन में आपको बहुत कन्फ्यूजन होगा क्योंकि आप मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस और इनमें कंफ्यूज होंगे, तो ज़रूर इसको देख के जाइएगा, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। तो आजकल के एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन आ भी रहे हैं। तो देखिए, central statistics office is a government agency in India under the ministry of statistics and programme implementation. ठीक है, तो मॉस्पी कहते हैं इसे एक्चुअल में। तो ministry of statistics and programme implementation के अंडर पे आता है सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑफिस। ये जो है नेशनल इनकम को यहाँ पे कैलकुलेट करते हैं। नेक्स्ट है, a sustained rise in general price level in economy is called. तो देखिए अभी हमने बताया था कि हम इन्फ्लेशन की बात करेंगे, तो जब जनरल प्राइस लेवल जो होता है राइज होता है इन द इकोनॉमी, है ना, हर सामान की जो चीज़ है कॉस्ट है वो बढ़ती है, तो उसे कहा जाता है इन्फ्लेशन। ठीक है, इसका क्वाइट अपोजिट होता है डिफ्लेशन, मतलब यहाँ पे सबका जो प्राइस होता है ना वो कम होता है, डिफ्लेशन का मतलब ये है। और स्टैगफ्लेशन का क्या मतलब होता है, इसमें प्राइस राइज होता है बट आउटपुट जो होती है वो डिक्रीज होती है। नेक्स्ट है डिसइन्फ्लेशन। यहाँ पे क्या होता है, temporary slow of pace of price inflation, मतलब सडनली इंक्रीज हुआ फिर सडनली रुक गया, इसे कहा जाता है डिसइन्फ्लेशन। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, which among the following is the world's largest foreign exchange market. तो लार्जेस्ट फॉरेन एक्सचेंज मार्केट है कहाँ का, लंदन। तो देखिए London followed by New York, ये फर्स्ट पोजीशन पे है, ये सेकंड, थर्ड है टोक्यो, फोर्थ है ज्यूरिख और फिफ्थ है फ्रैंकफर्ट। तो ये है वर्ल्ड के five largest exchange foreign exchange market. Next है very important question, who is known as the father of economics. तो इकोनॉमिक्स के फादर जो हैं ये कहा जाते हैं एडम स्मिथ। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिए, the Phillips curve show the relationship between, very very important, इसको बस आप ऐसे याद रखिए, यूपीआई, बस आपको ये याद रखना है। यूपीआई में यू है अनएम्प्लॉयमेंट, आई है इन्फ्लेशन और पी है यहाँ पे फिलिप कर्व। बस इसको आपको याद रखना है, इसका आंसर आपको अभी मिल जाएगा। देखिए Inflation एंड अनएम्प्लॉयमेंट दिख रहा है, यू पी एंड आई।
तो ये है फिलिप कर्व। तो मैंने आपको इजी ट्रिक से बताया, ये ऐसे याद रखिएगा। तो ये जो है ग्राफ है, ग्राफ बताता है इन्फ्लेशन और अनएम्प्लॉयमेंट का। तो इस तरीके से अगर आप ग्राफ ड्रॉ करें तो इन्फ्लेशन और अनएम्प्लॉयमेंट को ये डिस्ट्रीब्यूट करके बताता है। नेक्स्ट है which organisation calculates gross domestic product for India. तो जीडीपी जो होती है वो कौन कैलकुलेट करते हैं? तो जीडीपी को कैलकुलेट किया जाता है बाय सेंट्रल स्टैटिस्टिक ऑफिस। तो जो हमारी इकोनॉमिक सर्वे कर रही थी वही कर रही है यहाँ पे जीडीपी को भी। तो ये जीडीपी किसने डिस्कवर किया था, डेवलप किया था फर्स्ट टाइम? साइमन कुजनेट ने किया था जीडीपी को डिस्कवर। नेक्स्ट है the net value of gross domestic product after deducting depreciation from it is. तो देखिए गाइस, ये क्वेश्चन भी बहुत चल रहा है आजकल। GDP equal to sorry NNP NDP equal to GDP minus depreciation, ये होता है फॉर्मूला। ठीक है, कुछ नहीं है, बहुत ईजी है, बस ग्रॉस और यहाँ पे नेट। तो ग्रॉस में अगर आप डेप्रिसिएशन को माइनस कर देंगे तो आपको क्या मिल जाएगा? नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट मिल जाएगा। इतना ही आपको याद रखना है, बहुत ईजी है। ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में आजकल बहुत आ रहे हैं, इसलिए हमने यहाँ पे इसको इंक्लूड किया है। गाइज सारे क्वेश्चंस यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट हैं, आप सारे क्वेश्चंस को अच्छे से पढ़िए। चलिए नेक्स्ट देखिए, which sector in economy is the largest contributor to gross national product. तो हमारे पूरे इकोनॉमी में कौन सी ऐसी लार्जेस्ट कंट्रीब्यूटर है to the gross national product? तो यहाँ पे ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट को कंट्रीब्यूट करती है टेरिशरी सेक्टर। अब ये सेक्टर्स क्या है, प्राइमरी सेकेंडरी, हम इसको पढ़ेंगे आगे। आगे हमने आपके लिए इसको ब्रीफ फॉर्म में बताया हुआ है, वहाँ पे हम डिस्कस करेंगे कि इकोनॉमी में कितने टाइप्स होते हैं। प्राइमरी सेक्टर होती है, सेकेंडरी होती है, टेरिशरी होती है, क्वाटर्नरी होती है। तो हम इन सबको अभी आगे डिस्कस करेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, where are headquarter of Asian Development Bank. तो एशियन डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो ये है इन मनीला। ठीक है, मनीला फिलीपींस में है ये एशियन डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which index is commonly used to measure inflation in United States. United States की बात नहीं है, हर जगह पे आपको अगर इन्फ्लेशन को काउंट यानी कि मेजर करना है, यानी कि मापना है, तो आपको कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स को यूज़ करना होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what is the interest rate at which RBI borrows from bank. उस इंटरेस्ट रेट को क्या कहते हैं जब आरबीआई जो है मनी लेती है फ्रॉम बैंक। ठीक है, तो देखिए दो प्रोसेस होता है, एक है आरबीआई और एक ये बैंक है। ठीक है, तो अगर आरबीआई जो है बैंक को पैसा देगी, ठीक है, आरबीआई बैंक को पैसा दे रही है, तो इसे कहा जाएगा रेपो रेट, ठीक है। और अगर बैंक जो है उल्टा, आरबीआई अगर उससे लेगी बैंक से, तो इसे कहा जाएगा रिवर्स रेपो रेट। बस यही है, ठीक है। तो अगर आपको याद ऐसे रखना है कि आरबीआई बड़ी है बैंक, ठीक है, तो ये इसको दे रही है, तो ये रेपो रेट है। बट ये बड़ी बैंक अगर छोटी बैंक से लेगी तो इसका रिवर्स हो रहा है, तो बस, तो इसे कहा जाता है रिवर्स रेपो रेट। तो ये है ईजी तरीके से इसको याद रखने का तरीका। तो यहाँ पे देखिए आरबीआई बोरोज फ्रॉम बैंक, यानी आरबीआई ले रही है, यानी आरबीआई बड़ी है और वो छोटे से ले रही है, तो ये हो जाएगा रिवर्स रेपो रेट। बस आपको इस तरीके से इसे याद रखना है। चलिए ठीक है, इस ऑप्शन को आप सही कर लीजिएगा, यहाँ पे बी हो जाएगा। तो देखिए the Reserve Bank of India controls the rate of interest on loans and savings, तो ये कंट्रोल करती है सारे रेट ऑफ इंटरेस्ट को। और अगर देखिए यहाँ पे यही लिखा है कि रेपो रेट क्या होता है, हमने आपको एक्सप्लेन कर दिया रेपो रेट क्या होता है। आरबीआई जो है पैसा किसको देगी, बैंक को देगी, ठीक है, और उसके बदले वो इससे इंटरेस्ट लेगी, तो वो होता है यहाँ पे रेपो रेट। उस इंटरेस्ट रेट को कहा जाता है रेपो रेट। और अगर आरबीआई वापस पैसा ले रही है बैंक से, ठीक है, तो उसको कुछ इंटरेस्ट पे करना होगा बैंक को, तो वो कहा जाता है रिवर्स रेपो रेट। तो I hope आपको मैंने क्लियर कर दिया है। कोई भी अगर डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा। नेक्स्ट देखिए, how many banks were nationalised in India in the year 1969। तो 1969 में कितने बैंक को यहाँ पे नेशनलाइज किया गया था? 14 बैंक्स को नेशनलाइज किया गया था। तो देखिए 1969 में 14 मेजर प्राइवेट बैंक्स और इन्हें जो है यहाँ पे नेशनलाइज किया गया था। इनमें से एक one of the biggest banks था बैंक ऑफ इंडिया। इसके बाद 1980 में 6 और प्राइवेट बैंक्स को नेशनलाइज कर दिया गया था। नेक्स्ट है major percentage of working population in India is engaged in. तो देखिए जैसे हमने सेक्टर्स की बात करी है, हम आपको आगे बताएंगे एक्चुअली। तो सेक्टर्स में जो प्राइमरी सेक्टर है, सेकेंडरी सेक्टर है, इनमें से कौन सा जो है इसमें हमारी जो इंडिया की मेजर पॉपुलेशन इन्वॉल्व है, यानी कि ज़्यादा पॉपुलेशन इंडिया की क्या चीज़ में लगी हुई है, ये आपको बताना है, किस काम में लगी हुई है। तो इसमें जो है हमारी इंडिया की पॉपुलेशन ज़्यादातर है प्राइमरी सेक्टर। तो बेसिकली प्राइमरी सेक्टर जो होता है ये एग्रीकल्चर होता है। हम आपको जस्ट अभी ब्रीफ बता रहे हैं, आगे हम इसे डिस्कस करेंगे। तो ये जो है एग्रीकल्चर होता है, तो एग्रीकल्चर में यहाँ पे हमारी मेजर पॉपुलेशन इन्वॉल्व है। देखिए मोर देन 50%, एक्चुअली 51% है तो एक्चुअल में ये इंडिया की पॉपुलेशन 51% ऑफ इंडिया पॉपुलेशन जो है लगी हुई है इन एग्रीकल्चर सेक्टर, यानी कि प्राइमरी सेक्टर। नेक्स्ट है in India the economic reform policy was introduced in which year. तो पहली बार इकोनॉमिक रिफॉर्म पॉलिसी को कब इंट्रोड्यूस किया गया था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इसे 1991 में यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया गया था for faster and better economic growth के लिए। तो इसको जो है इनिशिएट किया गया था बाई नरसिम्हा राव, जो कि स्ट्रेंथन करते हैं यहाँ पे इंडिया इकोनॉमी को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, when was the first economic survey presented in India? तो इकोनॉमिक सर्वे सबसे पहली बार कब प्रेजेंट की गई थी? तो ये की गई थी इन द ईयर 1950 टू 1951। हमने आपको ये सारा जो इकोनॉमिक सर्वे और बजट से रिलेटेड क्वेश्चन है ब्रीफ में ये सारे क्वेश्चंस को एक्सप्लेन किया है इन द वीडियो जो हमने अलग से बनाया है ऑन दिस पर्टिकुलर टॉपिक। आपको लिंक हम दे देंगे, वहाँ से जाके ज़रूर देखिएगा। चलिए नेक्स्ट देखिए, which term describes a situation where inflation and unemployment are both high. यानी कि वहाँ पे इन्फ्लेशन भी है, है ना, बहुत ज़्यादा प्राइस भी राइज हो रही है और सबकी जॉब्स जा रही है, फिर अनएम्प्लॉयमेंट ज़्यादा है, तो उसे कहा जाता है स्टैगफ्लेशन, ठीक है। तो इसका मतलब होता है एक्चुअली इन्फ्लेशन हो रही है प्लस स्टैग्नेशन हो रही है, तो बस यही है स्टैगफ्लेशन का मतलब। नेक्स्ट देखिए, inflation caused by increase in cost of inputs such as labour, raw material is known as. तो जब यहाँ पे कॉस्ट इंक्रीज हो रही है किसकी, लेबर की, रॉ मटेरियल्स की, तो उसे क्या कहा जाता है? ये कहा जाता है यहाँ पे कॉस्ट पुल इन्फ्लेशन, ठीक है। तो यहाँ पे कॉस्ट ऑफ इनपुट्स बढ़ रही है तो इसे कॉस्ट पुल इन्फ्लेशन कहा जाता है, ठीक है। गाइज अगर आपको इन्फ्लेशन के ऊपर एक पर्टिकुलर अलग से वीडियो चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा, हम आपको 2-3 दिन में ज़रूर वीडियो ला के देंगे, क्योंकि इन्फ्लेशन जो टॉपिक है अभी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी बहुत न्यूज़ में भी थी, तो आपको पक्का यहाँ से क्वेश्चन आएगा। अगर चाहिए वीडियो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए, ठीक है। तो एक और बात यहाँ पे इंपॉर्टेंट है कि मॉनेटरी पॉलिसी जो होती है ये बनाई जाती है बाय सेंट्रल बैंक्स, तो ये जो है हमारे इन्फ्लेशन को कंट्रोल करती है। अब हर जगह पे अगर प्राइस राइज होगा तो उसको कोई तो कोई कंट्रोल करेगा, तो वो करती है आरबीआई। आरबीआई जो है हमारी मॉनेटरी पॉलिसी देती है, जिसमें ये क्या करती है, बैंक रेट्स को क्या करती है, हाई कर देती है, बहुत ज़्यादा कर देती है। तो जब अगर वो बैंक इंटरेस्ट रेट को ज़्यादा करेगी तो लोग लो-, लोन्स जो हैं कम लेंगे, और इस तरीके से जो पैसा होगा वो कम होगा, क्योंकि अगर लोन नहीं लेंगे लोग तो वहाँ पे पैसा जो है पुल होगा बैंक्स के अंदर। इस तरीके से होता है इसका काम। तो इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए मॉनेटरी पॉलिसी को दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is an example of hyper inflation. तो हाइपर इन्फ्लेशन में कितना परसेंट इन्फ्लेशन होता है ये आपको बताना है। तो यहाँ पे आप याद रखिएगा 1000% यहाँ पे इन्फ्लेशन होता है। नेक्स्ट है, fiscal policy in India is formulated by. तो फिस्कल पॉलिसी जो है इंडिया में ये फॉर्मुलेट की जाती है किसके द्वारा, फाइनेंस मिनिस्ट्री के द्वारा, ठीक है। तो ये जैसे देखिए फिस्कल पॉलिसी है, मॉनेटरी पॉलिसी है, ऐसे क्वेश्चन आते हैं। अभी मॉनेटरी पॉलिसी कौन बनाता है, आरबीआई बनाती है। फिस्कल पॉलिसी कौन बनाता है, फाइनेंस मिनिस्ट्री बनाती है। तो आपको इस तरीके से इसे याद रखना है, इसे जस्ट पढ़ लीजिएगा।
नेक्स्ट देखिए, small industry development bank of India setup on, तो सिडबी, इस बैंक को कब सेटअप किया गया है? इसे किया गया है ऑन अप्रैल सेकेंड 1990 को। तो ये है क्या? It acts as a principal finance institution for promotion, financing, development of MSME, ठीक है। तो micro small and medium enterprises जो होते हैं उनको फाइनेंसिंग करने के लिए ये सिडबी बैंक को यहाँ पे बनाया गया था, जिसका हेडक्वार्टर जो है लखनऊ में है। तो देखिए नाबार्ड, सिडबी, इसके क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में। साथ में एक और है सेबी, तो सेबी से भी क्वेश्चन आता है। आपको अगर पूछा जाए कि सेबी क्या करता है, सेबी का मेन काम क्या है, जैसे कि नाबार्ड क्या था, एग्रीकल्चर सेक्टर पे फोकस कर रहा है, सिडबी क्या कर रहा है, एमएसएमई पे फोकस कर रहा है। उस तरीके से सेबी क्या करता है ये आपको बताना है। अगर आप जानते हैं कमेंट सेक्शन में अभी अभी जल्दी से अभी कमेंट करिए, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, the major emphasis in the first five year plan was, तो हमने first five year sorry five year plan जो हैं उनको भी आपको वीडियो बना के दिया हुआ है, तो वहाँ पे हमने सब कुछ डिस्कस किया है। यहाँ पे हम सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को रखें हैं। तो ये जो फर्स्ट फाइव ईयर प्लान था वो डिस्कस कर रहा था एग्रीकल्चर सेक्टर को। ये स्टार्ट हुआ था इन द ईयर 1951। नेक्स्ट है cost push inflation occurs due to, तो कॉस्ट पुश है ये, ठीक है, हमने पहले पुल पढ़ा, तो कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन जो है ये होता है राइज इन प्रोडक्शन कॉस्ट की वजह से। Next question, the planning commission was set up in which year in India. तो प्लानिंग कमीशन क्या थी? तो प्लानिंग कमीशन ही थी जिसने यहाँ पे जितने भी फाइव ईयर प्लान्स हैं वो बनाए थे। फिर 2015 में प्लानिंग कमीशन को हटा करके नीति आयोग का फॉर्मेशन किया गया है। तो प्लानिंग कमीशन को एक्चुअल में कब बनाई गई थी? ये बनाई गई थी इन द ईयर 1950, ठीक है, 15 मार्च 1950 को प्लानिंग कमीशन बनाई गई और 2015 में इसे हटा करके नीति आयोग को बनाया गया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, demand pull inflation is caused by, तो डिमांड पुल इन्फ्लेशन जो है ये इंक्रीज इन कंज्यूमर स्पेंडिंग की वजह से होता है, ठीक है। जब जो कंज्यूमर है ज़्यादा स्पेंड करेगा तो उसे कहा जाता है डिमांड पुल इन्फ्लेशन। नेक्स्ट है the most appropriate measure of country's economic growth is it. तो अगर आपको किसी कंट्री का ग्रोथ देखना है तो उसको मेज़र करने के लिए आप सबसे ज़्यादा क्या देखेंगे? तो यहाँ पे देखा जाएगा उसका पर कैपिटा रियल इनकम। तो पर कैपिटा इनकम होता क्या है? ये एवरेज इनकम होता है earned by person in a specified year, मतलब एक पर्टिकुलर ईयर। जैसे कि हम बात करें 21 से लेके 22 की, तो इस ईयर में हम एग्जाम्पल ले रहे हैं, इस ईयर में एवरेज इनकम कितना कमाया गया है इसे कहा जाता है यहाँ पे पर कैपिटा इनकम। नेक्स्ट है Daksh is a payment fraud reporting module maintain by which institution. तो दक्ष जो है एक फ्रॉड रिपोर्टिंग मॉड्यूल है, ये जो है किसके द्वारा मेंटेन किया जाता है? ये करा जाता है बाई आरबीआई, ठीक है। तो बस यहाँ पे यही लिखा है, RBI reserve bank of India. Just जल्दी से क्विक रिकैप, 1935 में इसे स्टैब्लिश किया गया था और अभी के इसके जो गवर्नर हैं वो है शक्तिकांत दास।
नेक्स्ट देखिए, the banking regulation act was passed in India in, तो बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट को कब पास किया गया था? इसे किया गया था इन द ईयर 1949। तो इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या था देखिए, the main objective of banking regulation act is to ensure sound banking through regulation covering the opening of branches, maintenance of liquid assets. तो बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट के द्वारा क्या हुआ था, ब्रांचेस यानी डिफरेंट ब्रांचेस को यहाँ पे सेटअप किया गया था और लिक्विड एसेट्स को मेंटेन किया गया था। Next, human development index was developed by, तो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स को डेवलप किया गया है बाय महबूब उल हक। नेक्स्ट है, per capita income is also known as, तो हमने अभी पढ़ा पर कैपिटा इनकम क्या होता है, इसको और क्या कहा जाता है, इसे हम एवरेज इनकम भी कहते हैं, ठीक है, ये हमने ऑलरेडी पढ़ा है इसलिए मैं नहीं बता रही हूँ। नेक्स्ट देखिए, which committee was set up to review the concept of poverty line. तो पॉवर्टी लाइन को, ये जो कॉन्सेप्ट है इसको रिव्यू करने के लिए कौन सी कमेटी को बुलाया गया था? तो यहाँ पे एस तेंदुलकर कमेटी को बुलाया गया था। तो देखिए, Suresh Tendulkar committee was constituted to review the concept of poverty line in 2005, ठीक है, 2005 में। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, तेंदुलकर कमेटी से बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है, तो ये था इसका। नेक्स्ट देखिए, the operation flood is related to, तो ऑपरेशन फ्लड जो है किससे रिलेटेड है? ये रिलेटेड है to the milk production. Next है, which theory is use to make long run production prediction about exchange rate in flexible exchange rate system. देखिए ये क्वेश्चन जो है यहाँ पे मैंने इसलिए इंक्लूड किया क्योंकि इसका आंसर है परचेसिंग पावर पैरिटी थ्योरी। आपको डायरेक्टली ये पी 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 करके दिया जाता है और आपसे इसमें फुल फॉर्म पूछा जाता है। इसका मीनिंग है परचेसिंग पावर पैरिटी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, who is called as pioneer of liberalisation of Indian economy. तो इंडिया के इकोनॉमी को पायोनियर ऑफ लिबरलाइजेशन किसे कहा जाता है? ये कहा जाता है डॉक्टर मनमोहन सिंह को। ये ऑप्शन गलत है, यहाँ पे ए ऑप्शन होगा, ठीक है। तो Manmohan Singh is called as pioneer of liberalisation of Indian economy. और ये जो है एट्थ फाइव ईयर प्लान जो होता है उसे राव एंड मनमोहन प्लान भी कहा जाता है, ठीक है। Next question, in India which of the following five year plan the slogan of गरीबी हटाओ वाज गिवन। तो यहाँ पे डायरेक्टली आपसे पूछ रहा है कि गरीबी हटाओ ये जो स्लोगन है किस फाइव ईयर प्लान में दिया गया था? तो इसे दिया गया था in the fifth five year plan. तो देखिए ये कब हुआ था, 1969 से लेके 74 के बीच में। अशोक रुद्रन मेनन मॉडल कहा जाता है इसे, है ना। इसमें जो है गरीबी हटाओ का नारा दिया गया था। नेक्स्ट देखिए, how many language are printed in Indian currency note excluding Hindi and English. तो हिंदी और इंग्लिश के अलावा हमारे नोट में कितने लैंग्वेजेस होते हैं ये आपको बताना है। तो यहाँ पे होते हैं एक्चुअल में टोटल 17 होते हैं, बट जब हिंदी और इंग्लिश को आप हटा देंगे तो कितने बचेंगे, 15 बचेंगे। तो यहाँ पे 15 लैंग्वेजेस होते हैं excluding Hindi and English.
Next question, the mix of inflation and stagnation is called as. तो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है ये, इसे क्या कहा जाता है, बस स्टैगफ्लेशन। इसका आंसर हो जाएगा स्टैगफ्लेशन। तो इसमें क्या होता है, refers to a market that is experiencing both rise in inflation and slow down of economic output. तो प्राइस तो इंक्रीज हो रहा है और इकोनॉमी जो है कम हो रही है, मतलब गिरती जा रही है, इसे कहा जाता है स्टैगफ्लेशन। नेक्स्ट है, the National Stock Exchange of India was established in, यानी कि एन एस ई, ठीक है, एन एस ई जो है इसे कब स्टैब्लिश किया गया है, तो इसे स्टैब्लिश किया गया है इन द ईयर 1992। इसी ईयर में सेबी को भी यहाँ पे स्टैब्लिश किया गया था। चलिए नेक्स्ट देखिए, primary emphasis during second plan was laid on the development of. तो देखिए फर्स्ट फाइव ईयर प्लान जो था वहाँ पे एग्रीकल्चर को बढ़ावा दिया गया था और सेकेंड फाइव ईयर प्लान में इंडस्ट्री को बढ़ावा दिया गया था, उसे हम महालनोबिस मॉडल भी कहते हैं, ठीक है। तो आपको बस यहाँ पे टिक करना है बेसिक एंड की इंडस्ट्रीज़, ठीक है। तो की जो इंडस्ट्रीज़ हैं उनके डेवलपमेंट को बताया गया था in the second five year plan. तो देखिए यही लिखा है यहाँ पे, इसे महालनोबिस मॉडल कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए, which among the following is excluded in tertiary sector. Okay, included, okay यहाँ पे इंक्लूडेड है, सॉरी। तो यहाँ पे टेरिशरी सेक्टर में कौन सा आता है, एक मिनट मैं आपको बता ही देती हूँ कितने सारे सेक्टर। तो गाइज देखिए यहाँ पे सेक्टर्स हमारे तीन हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी और टेरिशरी। प्राइमरी में आता है एग्रीकल्चर, डेयरी, फिशिंग और फॉरेस्ट्री, यानी कि प्राइमरी सोर्स है ना, डायरेक्टली हम यहाँ पे एग्रीकल्चर कर रहे हैं और हमें यहाँ पे हमें क्रॉप मिल रहा है, ये होता है प्राइमरी सेक्टर। सेकेंडरी सेक्टर में क्या होता है, हम प्राइमरी को यूज़ करके सेकेंडरी बनाते हैं, ठीक है, मतलब यहाँ पे जो जनरेट हुआ उसको यूज़ करके सेकेंडरी होता है, यानी कि मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री, यहाँ पे मैन्युफैक्चर का काम होता है। और टेरिशरी सेक्टर में क्या आता है, सर्विस सेक्टर आता है टेरिशरी सेक्टर में। इसके अलावा दो और होते हैं, तो इसके अलावा हमारे पास होता है एक क्वाटरनरी, ठीक है, क्वाटरनरी इकोनॉमी होता है, ये फोर्थ है ना। और इसके बाद होता है एक क्यूनरी इकोनॉमी। तो क्वाटरनरी में कौन आता है, इसे हम नॉलेज सेक्टर के नाम से भी जानते हैं। तो यहाँ पे जो भी नॉलेज सेक्टर होता है ना, यानी कि यूनिवर्सिटी हो गया, हॉस्पिटल्स हो गए, इसे हम इंक्लूड करते हैं इन द क्वाटरनरी इकोनॉमी यानी कि सेक्टर। और नेक्स्ट होता है एक क्यूनरी, यानी कि क्यूनरी इकोनॉमी। यहाँ पे होते हैं जो हाई लेवल पॉलिसी मेकर्स होते हैं, है ना, गवर्नमेंट हो गया, इनको कहा जाता है क्यूनरी एक सेक्टर। सॉरी यहाँ पे इकोनॉमी मैंने लिख दिया है, ये सेक्टर है। तो इन्हें जो है गोल्ड कॉलर भी कहा जाता है।
ठीक है, तो इस तरीके से होता है 5 सेक्टर्स टोटल। मेन इंपॉर्टेंट आपके लिए ये 3 है, ठीक है, ये 3 आपके लिए इंपॉर्टेंट है, प्राइमरी, सेकेंडरी और टेरिशरी। इसके अलावा आप वो दोनों भी याद रखिए, quaternary and quaternary. I hope आपको क्लियर करा है मैंने। अब बताइए तो टेरिशरी सेक्टर में कौन आता है ये आपको बताना है। तो देखिए मैन्युफैक्चरिंग तो नहीं आती, ये किस में आती है? सेकेंडरी में आती है। फॉरेस्ट्री किसमें आती है? पहले में, यानी कि प्राइमरी में। माइनिंग भी प्राइमरी में आती है। बची कौन सी? बैंकिंग। तो बैंकिंग आती है in the tertiary sector. Next question है, India's first official census operation was undertaken in which year? तो पहली बार इंडिया में सेंसस कब हुआ? तो इसे कहा जा रहा है फर्स्ट सिंक्रोनाइज्ड सेंटर सेंसस, ठीक है। ये देखिए फर्स्ट सिंक्रोनाइज्ड सेंसस जो है ये हुआ था इन द ईयर 1881 में। इसके अलावा पहले भी हो चुका था एक सेंसस, वो हुआ था 1872 में, ठीक है। तो इसे करवाया था किसने? पहला सेंसस किसने करवाया था? लॉर्ड मेयो ने करवाया। और फर्स्ट सिंक्रोनस सेंसस जो था इसे लॉर्ड रिपन के टाइम पे करवाया गया था। और सेंसस को जो है एवरी 10 ईयर्स किया जाता है। तो देखिए गाइज, सेंसस का भी वीडियो अपलोडेड है, आप वो भी देख सकते हैं, आपको हम लिंक प्रोवाइड कर देंगे सेम यहीं पे। नेक्स्ट देखिए, deficit financing means government borrows money from. तो डेफिसिट फाइनेंसिंग में गवर्नमेंट कहाँ से मनी लेती है? ये लेती है आरबीआई से, ठीक है। तो आरबीआई से जब मनी लिया जाएगा बाय गवर्नमेंट उसे कहा जाता है डेफिसिट फाइनेंसिंग। नेक्स्ट है Imperial Bank of India renamed as State Bank of India after nationalisation in the year, यानी कि इसका नाम कब चेंज किया गया ये आपको बताना है। ये किया गया था इन द ईयर 1955, ठीक है। तो ये रहा State Bank of India is a Indian multinational public sector bank and financial services statutory body. Headquarter इसका मुंबई में है। इसे 1 जुलाई 1955 को स्टैब्लिश किया गया था और इसके जो फर्स्ट चेयरमैन थे वो थे जॉन मथाई। नेक्स्ट देखिए, NITI Aayog came into existence on, हमने ऑलरेडी आपको डिस्कस करके बता दिया है। इसको जो है 2015 में स्टैब्लिश किया गया था 1 जनवरी को। हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली है और चेयरपर्सन इसके हैं नरेंद्र मोदी। नेक्स्ट है, अच्छा अभी रिसेंटली इसके सीईओ नए बने हैं तो उनका नाम आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कौन है इसके सीईओ, ठीक है। नेक्स्ट है, who is known as father of 5 year planning commission. तो father of 5 year planning commission कहा जाता है जोसेफ स्टालिन को। नेक्स्ट है, when did India became a member of International Monetary Fund. तो आईएमएफ की इंडिया कब मेंबर बनी थी? ये बनी थी इन द ईयर 1945। बात करें आईएमएफ की, इसे फाउंड किया गया है जुलाई 1944 में और अगले साल ही इंडिया इसमें ज्वाइन हो गई थी। इसके अभी जो मैनेजिंग डायरेक्टर हैं वो है क्रिस्टलिना जॉर्जिवा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, the headquarter of World Trade Organization is situated.
तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर है कहाँ पे? जेनेवा में। तो मैंने आपको फुल फॉर्म तो बता दिया। स्टैब्लिश इसे किया गया है 1995 में और इसमें फ़िलहाल 164 कंट्रीज़ हैं। नेक्स्ट है which is the largest nationalised bank of India. तो largest nationalised bank of India है state bank of India. Next है golden revolution is related to, तो गोल्डन रेवोल्यूशन जो है ये रिलेटेड है to the horticulture and honey. तो बस आपको उसका कलर देख के ही आपको समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है national rural livelihood mission was initiated from which city. तो national rural livelihood mission N R N R L M N R L M, ठीक है, इसे जो है इनिशिएट किया गया था फ्रॉम बांसवाड़ा, ठीक है। देखिए इसका है क्या motive, N R N R L M जो है इसे लॉन्च किया गया था मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के द्वारा इन द ईयर 2011 और इसके राजस्थान के इस जगह से बांसवाड़ा से स्टार्ट किया गया था। नेक्स्ट है which Indian state has the largest number of cotton textile mills. तो largest number of cotton textile mills कहाँ पे है? ये है महाराष्ट्र में। नेक्स्ट है who was the author of the book India's economic policy the Gandhian blueprint. ये बुक को लिखा है किसने? चौधरी चरण सिंह ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है the other name of tertiary sector is. तो other name of tertiary sector क्या है? ये है सर्विस सेक्टर, ठीक है। तो यहाँ पे सारे सर्विसेज इन्वॉल्व हैं इसलिए ऐसे कहा जाता है सर्विसेज सेक्टर। तो जैसे हमने आपको बताया, हमने ये सारे आपको डिस्कस करके बताए हैं, primary sector, secondary sector, tertiary, quaternary and quinary, ठीक है। ये आपके लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है बट ये तो आपको अच्छे से याद रखना है। नेक्स्ट देखिए who was the first Indian governor of RBI. तो आरबीआई के पहले इंडियन गवर्नर कौन थे? ये थे C D Deshmukh. Next question है who was the chairman of first finance commission. तो chairman of first finance commission थे K C Neogy. Next question, which of the following ministry is responsible to implement national green hydrogen mission. तो नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन को कौन करती है? New and renewable energy ministry जो है ये इम्प्लीमेंट करती है। नेक्स्ट है which among the following is the oldest public sector bank of India. तो ओल्डेस्ट पब्लिक सेक्टर बैंक कौन सा है? इलाहाबाद बैंक है, ठीक है। यहाँ पे यही लिखा है, ओल्डेस्ट है, इसे 1865 में स्टैब्लिश किया गया था। अगला क्वेश्चन है in which year regional rural bank in our country started working, यानी कि आरआरबी की शुरुआत कब हुई थी ये आपको बताना है, ठीक है। तो आरआरबीज जो हैं इन्हें 1975 में स्टार्ट किया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which is the oldest stock exchange in Asia? तो oldest stock exchange in Asia कौन सा है? बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज। तो इसे जो है 1875 में स्टार्ट किया गया था, मुंबई में है ये। किसके द्वारा स्टार्ट किया गया था? प्रेमचंद रॉयचंद के द्वारा, है ना। इसे एट नाइन जुलाई 1875 को स्टार्ट किया गया था। अगला है, which bank has established in India at Calcutta under European management? यानी कि 1770 में स्टैब्लिश किया गया था इसे। कौन सा बैंक है आपको ये बताना है। तो ये है बैंक ऑफ हिंदुस्तान। अगला question, Reserve Bank of India was nationalised in year. तो इसे नेशनलाइज किया गया है रिजर्व बैंक को कब? 1949 में। स्टैब्लिश इसे कर दिया गया था 1935 में, बट इसे नेशनलाइज किया गया था 1949 में। इसके फर्स्ट गवर्नर थे ऑसबॉर्न स्मिथ और फर्स्ट इंडियन गवर्नर कौन थे? अभी हमने पढ़ा सी डी देशमुख। तो आपको ये दोनों याद रखने हैं। अगला question, agriculture is under which sector? Very very easy question है ना, कितने बार बताया मैंने आपको। इसका आंसर हो जाएगा प्राइमरी सेक्टर। अगला क्वेश्चन है, who wrote the book planned economy for India? तो इस बुक को लिखा है एम विश्वेश्वरैया ने। अगला क्वेश्चन है, the money supply in India is controlled by. तो मनी सप्लाई जो है इंडिया में ये कंट्रोल करता है कौन? Reserve bank of India. जैसे मैंने आपको बताया ये मॉनेटरी पॉलिसी देते हैं, उस पॉलिसी में ये अपना इंटरेस्ट रेट जो है, अगर इन्फ्लेशन है तो उस टाइम पे इंटरेस्ट रेट को ये बढ़ा देते हैं ताकि पैसा जो हो पुल हो जाए from the market. Next question है, which of the following is a form of indirect tax? ठीक है, तो टैक्स के क्वेश्चन भी बहुत आते हैं एग्जाम में आपके। तो यहाँ पे इनमें से इनडायरेक्ट टैक्स कौन सा है? तो ये है सेल्स टैक्स जो है इनडायरेक्ट टैक्स है। हम आगे आपको बताएंगे different types of tax. Next question देखिए, which of the following taxes are abolished by goods and service tax? तो देखिए पहले बहुत सारे टैक्सेस थे, बस जब से जीएसटी को इंट्रोड्यूस किया गया है इनमें से कौन सा है जिसे हटा दिया गया है ये आपको बताना है। तो इनमें से जो है वीएटी, ठीक है, वैल्यू एडेड टैक्स को हटा दिया गया है। तो देखिए the goods and service tax यानी कि जीएसटी, इसने सेंट्रल और स्टेट के जो इनडायरेक्ट टैक्सेस थे यानी कि VAT, excise duty, service tax, इनको हटा करके सिर्फ हमारे पास अब एक कौन सा है, जीएसटी। और जीएसटी को इम्प्लीमेंट किया गया था इन द ईयर 2017। तो ये रहा टाइप्स ऑफ टैक्स। तो देखिए टाइप्स में दो टाइप्स के टैक्स होते हैं, पहले तो डायरेक्ट और एक इनडायरेक्ट। डायरेक्ट यानी कि डायरेक्टली लिया जाता है, जैसे कि हमारा इनकम टैक्स हमसे डायरेक्टली लिया जाता है, कॉरपोरेट टैक्स कॉरपोरेट से डायरेक्टली लिया जाता है, गिफ्ट टैक्स और मिनिमम ऑल्टरनेट टैक्स। तो ये हैं डायरेक्ट टैक्सेस। और इनडायरेक्ट टैक्स में आते हैं sales tax, value added tax, GST और एक्साइज। तो अभी ये सब नहीं है, सिर्फ अभी जो है वो है जीएसटी। तो आपको एग्जाम में कुछ भी पूछा जा सकता है इनमें से। अगर आपसे पूछा जाए कि sales tax is a example of direct tax या फिर इनडायरेक्ट टैक्स, तो आंसर आपको देना पड़ेगा। तो इस तरीके से आपको ये क्वेश्चन को प्रिपेयर करना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who presented the first union budget of independent India? तो ये प्रेजेंट किया गया था भाई आर के शनमुखम चेट्टी के द्वारा। तो ये इन्होंने कब किया था? ये जो बजट था अगस्त से लेके मार्च जो टाइम था 1947-48 का, उस टाइम के लिए ये बजट दिया गया था और ये इन्होंने प्रेजेंट किया था। नेक्स्ट है, rapid financing instrument and rapid credit facility are related to provision of lending by which of the following. तो ये दोनों जो हैं किसकी प्रॉपर्टीज़ है, यानी कि कौन ये प्रोवाइड करता है, ये फैसिलिटी आपको बतानी है। तो ये प्रोवाइड की जाती है बाई इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, यानी कि आईएमएफ जो है रैपिड क्रेडिट फैसिलिटी और रैपिड फाइनेंसिंग इंस्ट्रूमेंट को प्रोवाइड करती है। नेक्स्ट है, NABARD was established on the recommendation of which committee. तो नाबार्ड जो है इससे स्टैब्लिश किया गया था by the recommendation of Sivaraman committee, जो कि हुई थी देखिए 1981 में और 1982 में फिर इसे स्टैब्लिश किया गया था। नेक्स्ट है, how many zonal office does RBI has. तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के कितने जोनल ऑफिस हैं? इनके जो हैं टोटल 4 जोनल ऑफिस हैं। तो यहाँ पे देखिए ये 31 डिफरेंट लोकेशन में है आरबीआई, हेडक्वार्टर तो इसका मुंबई में है, 19 रीजनल ऑफिस है और इनकी 4 जो है जोनल ऑफिस है। नेक्स्ट है, the concept of 5 year plans in India was introduced by whom. तो 5 ईयर प्लान को इंडिया में किसने इंट्रोड्यूस किया था? तो ये किया गया था बाई जवाहरलाल नेहरू। तो बताइए कि जो 5 ईयर प्लान था इसका जो कॉन्सेप्ट है हमने कहाँ से बोरो किया है? तो इसको जो है रशिया के कॉन्स्टिट्यूशन से बोरो किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, what is the upper limit of RTGS transaction in India. तो आरटीजीएस ट्रांसैक्शन होता क्या है पहले आप ये देख लीजिए, रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, आप अगर पैसा भेज रहे हैं किसी को तो इंस्टेंट ट्रांसफ़र हो जाता है पैसा, बाकी सब में क्या होता है थोड़ा टाइम लगता है, बट इसमें जो है इंस्टेंट ट्रांसफ़र हो जाता है। तो इसका मिनिमम लिमिट कितना, अपर लिमिट पूछ रहा है सॉरी, तो यहाँ पे अपर लिमिट जो है इसका ये है नो लिमिट, आप कितना भी पैसा ट्रांसैक्शन कर सकते हैं। तो ये है आरटीजीएस। आपसे अगर ये ना पूछा जाए तो ये तो पूछेगा कि आरटीजीएस में टी का मतलब क्या है, एस का मतलब क्या है, जी का मतलब क्या है, इस तरीके के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। तो आपको हर तरीके के क्वेश्चन देखने हैं। मैं जो बता रही हूँ ये एक है, यहाँ पे आपके 2-3 और एक्स्ट्रा क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, what is the full form of GST. I hope आप ये कर लेंगे। जीएसटी का फुल फॉर्म क्या है? गुड्स एंड सर्विस टैक्स। इसे 2017 में स्टैब्लिश किया गया था और इसका जो कॉन्सेप्ट है ये हम लाए हैं कहाँ से? कनाडा से। तो कनाडा के कॉन्स्टिट्यूशन से हमने इसे अडॉप्ट किया है। तो देखिए टाइप्स ऑफ जीएसटी, जीएसटी के 4 टाइप्स होते हैं, ठीक है। आपके लिए ये 3 बहुत इंपॉर्टेंट है। सीजीएसटी यानी कि central goods and service tax, यानी कि इसे लिया जाता है बाय सेंट्रल गवर्नमेंट। नेक्स्ट है एसजीएसटी जो कि स्टेट लेती है, और आईजीएसटी यानी कि integrated goods and service tax. तो इंटीग्रेटेड कहाँ पे यूज़ होता है हम अभी आगे पढ़ेंगे। देखिए तो देखिए यहाँ पे क्या है, what does I in IGST stand for. तो ऐसे क्वेश्चन आते हैं आपके एग्जाम में, तो इसका आंसर हो जाएगा इंटीग्रेटेड।
ठीक है, तो इंटीग्रेटेड होता है, integrated goods and service tax. तो देखिए इसे 2017 में हमने इस्टेब्लिश किया, हमने बता दिया है ना। नेक्स्ट देखिए आरटीजीएस हो चुका है, हमने पढ़ लिया। अच्छा, तो आरटीजीएस के अलावा और भी टाइप्स हैं जिसकी वजह से हम बैंक मनी जो है ट्रांसफ़र कर सकते हैं। एक है नेफ्ट, आरटीजीएस और आईएमपीएस। तो ये तीन तरीके हैं जिससे पैसा आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो इसका जो मिनिमम और अपर लिमिट होता है ना, ये आप याद रख लीजिए, ये दोनों इंपॉर्टेंट है। तो एक बार जस्ट इसको देख लीजिए, क्योंकि एग्जाम में आपसे अगर पूछा जाए तो आपको इसका आंसर देना पड़ेगा। तो यहाँ पे आरटीजीएस का जो मिनिमम लिमिट है ये इंपॉर्टेंट है, और यहाँ आईएमपीएस का हाईएस्ट लिमिट, दोनों ही 2 लाख हैं, तो आप ऐसे याद रख सकते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, maximum rate of C G S T prescribed by law of intra state supply made is. तो यानी कि कितना मैक्सिमम सी जी एस टी कोई चार्ज कर सकता है, ये आपको बताना है यहाँ पे। तो मैक्सिमम जो है 20% चार्ज किया जाता है। ठीक है, तो गाइज़ ये थे हमारे सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आपके लिए एक दो क्वेश्चन है देखिए जो आने के चांसेस हैं। पहला क्वेश्चन है the law of demand implies that demand curve. तो आपको ये बताना है, हम आपको इसका आंसर नेक्स्ट जो भी वीडियो होगा हम उसमें बताएंगे। नेक्स्ट है, अगर आप जानते हैं तो इसको आंसर और इसका जो एक्सप्लेनेशन है उसे आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, if the supply falls but demand remains same, this type of inflation is called. तो ये भी आपको बताना है। तो ये दोनों का आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। चलिए, तो अब हम डिस्कस करेंगे प्रीवियस ईयर के कुछ क्वेश्चंस को। देखिए जल्दी जल्दी डिस्कस करेंगे, ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे। The monetary and credit policy is announced by which of the following. तो मॉनेटरी पॉलिसी कौन देता है? मैंने बताया आपको, आरबीआई देता है। ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, gross national product depreciation minus depreciation. तो मैंने आपको बताया ग्रॉस में जब भी आप डेप्रिसिएशन माइनस करेंगे आपको जो भी है उसका नेट मिल जाएगा। यहाँ पे नेशनल प्रोडक्ट है तो आपको नेट नेशनल प्रोडक्ट मिल जाएगा। यहाँ पे अगर डोमेस्टिक होता प्रोडक्ट तो आपको नेट डोमेस्टिक मिल जाता, बस यही है, ठीक है। नेक्स्ट है द स्टडी ऑफ पॉपुलेशन क्या कहा जाता है? इसे हम कहते हैं डेमोग्राफी। नेक्स्ट देखिए, तो मॉनेटरी पॉलिसी ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर जगह आ रहा है, देखिए इसे आरबीआई बनाती है। नेक्स्ट है price theory is also known as, तो प्राइस थ्योरी होता है माइक्रो Economics. नेक्स्ट क्वेश्चन है the term micro economics macro economics were coined by, तो ये दोनों जो है ये दिए गए हैं बाई जे एम कीन्स, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ से।
ठीक है, नेक्स्ट देखिए, fiscal policy is formulated by, तो हमने ये ऑलरेडी पढ़ा है MCQs में, इसे बनाती है फाइनेंस मिनिस्ट्री। और इसके अलावा एक और क्वेश्चन है कि नाबार्ड का फुल फॉर्म क्या होता है, very very important question. NABARD का फुल फॉर्म होता है national bank for agriculture and rural development, तो ये है इसका फुल फॉर्म। तो गाइज मैंने आपको यहाँ पे सारे क्वेश्चंस करवा दिए। अब आज जो है आपको एक छोटे से क्वेश्चन का आंसर देना है कमेंट सेक्शन में, देखिए और बताइए। मैंने तो आपको इसका ट्रिक भी बताया था। The Phillips curve shows the relation between, तो फिलिप कर्व जो है किसके बीच में रिलेशन बताता है ये आपको बताना है। कमेंट करके बताइएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में आने के बहुत चांसेस हैं। और जो मैंने आपको बताया ना ये क्वेश्चंस, तो इनका भी आंसर आपको देना है कमेंट सेक्शन में, ये वाले, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इन तीनों का आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है जल्दी जल्दी। और ये दो क्वेश्चंस के तो आपको रीज़न भी देने हैं कि ये क्या है, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए ठीक है, तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो लाइक करिए, शेयर करिए, और ऐसे ही एग्ज़ाम रिलेटेड कंटेंट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आगे अच्छे अच्छे कंटेंट इस तरीके से आपको मिलते ही रहेंगे। Thank you, have a nice day.